नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि श्रीलंका के दिवालिया होने के क्या कारण हैं। दिवालिया इन द सेंस कि जो श्रीलंका की हालत हुई हुई है, आपने देखा होगा कि हाल ही में श्रीलंका के जो प्रेसिडेंट हाउस है वहां पर जो प्रोटेस्टर्स हैं, जो विरोध करने वाले जो लोग हैं, वो कैसे प्रेसिडेंट हाउस के अंदर घुस गए, वहां पर स्विमिंग पूल में नहा रहे हैं, प्रेसिडेंट जहां पर बैठते हैं उनकी चेयर के ऊपर बैठकर आराम से मजे कर रहे हैं, या फिर कहूं कि जो प्रेसिडेंट का जो बेडरूम है वहां पर बहुत सारे लोग सो रहे हैं। कैसे आगजनी यहाँ पर हो गई है, लोगों के पास खाना खरीदने तक के पैसे नहीं हैं, इवन दवाइयां तक यहाँ पर नहीं हैं, और जो fuel है, जो यानी कि जो पेट्रोल है, डीजल है, इस देश में अब रहा नहीं है। तो इतनी ज़्यादा खराब स्थिति जो श्रीलंका की हो गई है, उसके क्या कारण है, इस चीज़ को हम बहुत अच्छे से इस वीडियो में बहुत बढ़िया तरीके से कवर करने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, जो श्रीलंका है उसकी जो आबादी है वो लगभग 22 मिलियन है, यानी कि 2 करोड़ 20 लाख लोग जो हैं वो श्रीलंका में रहते हैं। और आज कैसे श्रीलंका अपने इकोनॉमिक क्राइसिस से जूझ रहा है, ये जो क्राइसिस है पिछले 70 सालों में सबसे ज्यादा खराब स्थिति देखी जा रही है आज की डेट में, जहां पर लाखों लोगों को खाने के लिए, दवाइयों के लिए, fuel के लिए और बहुत ज्यादा अपनी नेसेसरी चीज खरीदने के लिए भी संघर्ष करना पड़ रहा है, स्ट्रगल करना पड़ रहा है इन चीजों के लिए। जो वहां पर राजनीतिक, जो आर्थिक instability आई है, बहुत जो सरकार विरोधी जो प्रदर्शनकारी है, श्रीलंका के जो राष्ट्रपति हैं, जो प्रधानमंत्री हैं, उन्होंने कहा है कि भैया आप यहाँ से चले जाइए, आप इस्तीफा दे दीजिए। और उन्होंने राष्ट्रपति आवास पर तो धावा बोल दिया। काफ़ी सारी वीडियोस ऐसी वायरल हुई हैं, काफ़ी सारी फोटोज ऐसी वायरल हुई हैं कि वो कैसे अराजकता की स्थिति फैल गई है। और आप देखिए, जो यहाँ कहीं पर भी आपको देखने को मिलेगा कि सत्ता नहीं है, वहां पर किसी को लीड करने वाला नहीं है, तो लोग कैसे अराजकता में आ जाते हैं। अगर उनके पास लीड करने वाला कोई नहीं होगा तो वहां पर कैसे कोई भी सही ढंग से वर्क कर ही नहीं पाएगा। ये सामने आपके एग्जाम्पल है श्रीलंका का। अब वहां पर आप बहुत सारी फोटोज ऐसी देख भी रहे होंगे। अब क्या कारण है इस चीज को हम जानते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम स्टार्ट करते हैं बैकग्राउंड से। देखिए, 2009 में श्रीलंका 26 साल का एक वहां पर सिविल वॉर हुआ था, गृह युद्ध हुआ था, उससे उभरा था। 2009 की बात है, जो 26 साल से लगातार चलता आ रहा था। और जब ये बाहर आया अपने इस सिविल वॉर से, तो जो उसकी जीडीपी है 2012 तक काफी अच्छी स्थिति में रही। इवन कहेंगे कि 8 से लेके 9% तक जीडीपी ने ग्रोथ दिखाई दी। इतनी बढ़िया तरीके से यहाँ पर ग्रोथ रेट चल रही थी जीडीपी की श्रीलंका की 2009 के बाद। अब 2013 में ये जो ग्रोथ रेट है वो घटनी स्टार्ट होती है और लगभग आधी रह जाती है। और यहाँ पर जो ग्लोबल कमोडिटी है उसमें कहेंगे कि कीमतों में गिरावट आ जाती है, जो इनका निर्यात है, जो एक्सपोर्ट है वो कम हो जाता है और इंपोर्ट बढ़ने स्टार्ट हो जाता है। और युद्ध के दौरान जो श्रीलंका का जो बजट घाटा है वो बहुत ज्यादा अधिक हो गया था। वर्ष 2008 में वैश्विक वित्तीय संकट ने इसके विदेशी मुद्रा भंडार का खत्म कर दिया था, जिसके कारण 2009 में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ से 2.6 बिलियन अमेरिकी डॉलर का इन्होंने ऋण लिया था, उधार लिया था। 2016 में इन्होंने फिर से 1.5 बिलियन अमेरिकी डॉलर को फिर से लिया, उधार लिया और आईएमएफ ने इस बार इनके ऊपर और ज्यादा कंडीशंस डाल दी कि अगर आप लोन ले रहे हो तो आपको अपने अपने देश के अंदर ये ये चीजें फॉलो करनी होंगी। देखिए, कोई भी देश जो है वो आईएमएफ से बहुत रेयरली होता है कि वो उनसे जाकर ऋण ले, पैसे उधार ले, लोन ले। रीजन ये होता है कि आईएमएफ से जब भी कोई देश लोन लेता है तो आईएमएफ वहां पर काफी सारी कंडीशन लगा देता है, जिससे वो देश जो है पीछे होने लग जाता है, या फिर कहें कि उनकी जो मुद्रा है डॉलर के मुकाबले कमजोर होनी स्टार्ट हो जाती है। तो ये रीजन है कि बहुत सारी जो कंट्रीज है वो आईएमएफ से लोन लेना प्रेफर नहीं करती हैं। लेकिन श्रीलंका ने 2016 की बात करूं या 2009 की बात करूं तो इन्होंने लगातार इनसे लोन लिया, जिसके कारण इनके ऊपर कंडीशन बढ़ती चली गई और इनकी स्थिति धीरे-धीरे खराब होनी स्टार्ट हो गई। अब यहाँ पर इकोनॉमिक फैक्टर्स की अगर मैं बात करूं, देखिए कोलंबो के चर्चों पर अप्रैल 2019 में ईस्टर बम विस्फोट हुआ, जिसके कारण दो सौ तिरपन लोग मारे गए, जिसके कारण क्या हुआ, इनके जो पर्यटक है, टूरिस्ट, टूरिस्ट जो है, इनके अंदर बहुत ज्यादा गिरावट देखने को मिली और विदेशी मुद्रा भंडार जो है वो उसमें भी कमी आई। अब अगर जो श्रीलंका को आप देखते हैं, श्रीलंका जो वो एक आइलैंड आइलैंड कंट्री है, तो यहाँ पर सबसे ज्यादा इनके पास ज्यादा एक्सपोर्ट करने को इतना कुछ नहीं है। हाँ है, इनके पास चाय होगी, रबड़ होगी, कुछ कपड़े हो गए, लेकिन ज्यादा एक्सपोर्ट करने के लिए नहीं है। तो ये जो देश है ज्यादातर टूरिज्म के ऊपर ही चलता है। अब वहां पर अगर विस्फोट हो रहे हैं, ऐसी चीजें हो रही हैं, तो यहाँ पर जो टूरिस्ट आ रहे हैं तो वो पीछे हटने लग जाएंगे। अब इनका जो मेन सोर्स है इनकम का वो है बाहर से जो टूरिस्ट आ रहे हैं उनसे। अब वही नहीं आएंगे तो ऑब्वियसली देश की स्थिति तो खराब होनी ही थी और वो सब चीजें होती हैं। साथ ही साथ ये जो चीजें बदतर हो रही थी, इसमें मैं कहूंगा कि और ज्यादा घी डालने का मतलब कि जो आग लग रही थी यहाँ पर इसकी स्थिति को, मतलब इसकी जो इकोनॉमिक स्थिति थी यहाँ पर घी डालने का और काम करते थे। 2019 में जो गोटाबाया राजपक्षे उनकी जो नई सरकार बन रही थी, उन्होंने अपने कैंपेन के दौरान किसानों के लिए काफी ज्यादा कम दरों के ऊपर व्यापक एसओपी देने का वादा कर दिया और इस तरीके के बेबुनियादी वादों की वजह से इनकी समस्या को और ज्यादा बढ़नी स्टार्ट हो गई। 2020 में कोविड आ गई। भैया कोविड ने जहां पर 2019 के अंदर जो ईस्टर बम विस्फोट हुए थे, अगले ही साल 2020 में कोविड ने एंट्री मार दी। कोविड ने जैसे ही एंट्री मारी और टूरिस्ट खत्म हो गए इनके। चाय, रबड़, मसाले, कपड़े जो ये एक्सपोर्ट करते थे उनका नुकसान हो गया इनके ऊपर। यहाँ पर इसके साथ साथ जो इनका एक्सपेंडिचर है, जो गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर है, वो बढ़ना स्टार्ट हुआ। यहां पर 2020-21 में 10% से अधिक हो गया ये इनका गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर। इसके साथ साथ जो एक रेशियो होता है, जो इन्होंने उधार ले रखा है, जो उधार ले रखा है, जो ऋण ले रखा है, और जो इनका जीडीपी का जो रेशियो है 2019 में जो इनके बीच में जो अनुपात था वो 94% था, लेकिन 2021 में बढ़कर 119% हो गया। ये रीजन देख रहे हो धीरे धीरे कैसे इस देश की स्थिति खराब हो रही है। और कहा जाता है कि श्रीलंका के अंदर काफी ज्यादा भ्रष्टाचार भी है, और कैसे एक जो परिवारवाद इसके अंदर देखने को मिला है, एक ही परिवार के वहां पर राष्ट्रपति प्रधानमंत्री बने हुए हैं, हट ही नहीं रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर परिवर्तन किए जा रहे हैं, इसके अंदर कोई भी डेवलपमेंट नहीं हो रहा है। बहुत सारे छोटे छोटे और भी फैक्टर हैं जिसने जो श्रीलंका की स्थिति है बहुत ज्यादा खराब की है। अब श्रीलंका में जो विदेशी मुद्रा भंडार है उसमें काफी ज्यादा कमी आई। पिछले दो सालों की अगर मैं बात करूं, 70% से घटकर फरवरी 2022 के अंत तक 2 बिलियन अमेरिकी डॉलर इसका कहेंगे कि विदेशी मुद्रा भंडार रह गया। अगर मैं भारत के रिस्पेक्टिव में बात करूं, विदेशी मुद्रा भंडार का मतलब होता है फॉरेक्स रिजर्व, कि भाई किसी देश, कोई देश कितना मजबूत है वो मापा जाता है कि वहां पर फॉरेक्स रिजर्व कितना रखा गया है, यानी कि विदेशी मुद्रा भंडार कितना है, यानी कि सिंपल भाषा में बोलूं उस देश के पास डॉलर कितना है, तो ये मापा जाता है। तो इस देश के पास, श्रीलंका के पास है 2 बिलियन अमेरिकी डॉलर। 2022 की बात कर रही हैं, फरवरी 2022 के एंड की बात कर रहा हूं मैं, तो वहां पर 2 बिलियन अमेरिकी डॉलर था इसके पास। अब यहां अगर मैं अपने देश के, मतलब कि भारत देश के रिस्पेक्ट में अगर मैं बात करूं तो भारत के पास है लगभग 500 बिलियन अमेरिकी डॉलर, इससे भी ज्यादा है। तो आप देखिए 500 बिलियन अमेरिकी डॉलर कहां 2 बिलियन अमेरिकी डॉलर, तो इनकी स्थिति कितनी खराब है। और इसी बीच देश को यानी श्रीलंका को 2022 के लिए जो एक तरीके से कहेंगे कि जो विदेशी ऋण इनको देना था वो 7 बिलियन अमेरिकी डॉलर था। भैया इनके पास पड़ा ही 2 बिलियन अमेरिकी डॉलर है, देना इन्होंने 7 बिलियन अमेरिकी डॉलर है 2022 के अंदर अंदर, कहां से देंगे भाई साहब? तो इनसे इनकी और ज्यादा स्थिति खराब होती चली गई। अब रही सही कसर 2021 में जो इन्होंने पता नहीं कहां कहां से ये आइडियाज लेके आते हैं, मैं तो हैरान हूं। इन्होंने क्या किया, जो फर्टिलाइजर है कहा कि हम मंगाएंगे ही नहीं बाहर से, हम इम्पो मतलब कि इंपोर्ट ही नहीं करेंगे, हम टोटल 100% उसके ऊपर प्रतिबंध लगा रहे हैं। और हमारा जो देश है यानी जो श्रीलंका है वो 100% जैविक खेती करेगा, यानी ऑर्गेनिक फार्मिंग करेगा। भाई साहब आप रातों रात ये फर्टिलाइजर है उनको बंद कर रहे हो और लोगों को बोल रहे हो कि ऑर्गेनिक खेती कर लो। अरे आपके पास इतना प्रोडक्शन है क्या कि वो जैविक खेती करने के लिए जो मटेरियल है वो प्रोवाइड करवा देंगे? नहीं है। इतना ये रीजन होने के कारण भाई जो फार्मिंग है ये काफी ज्यादा प्रभावित हुआ। अरे इससे रीजन ये हुआ कि जो इनके खाने की जो कीमतें हैं वो बहुत ज्यादा बढ़ने लगी, इन्फ्लेशन होने लगा और इनकी जो एक तरीके से जो करेंसी है वो नीचे गिरने लगी, विदेशी मुद्रा भंडार में और ज्यादा कमी आने लगी। उसको रोकने के लिए आर्थिक आपातकाल की घोषणा कर दी। मतलब ये और ज्यादा बदतर स्थिति आ गई। आप देख रहे हो कैसे कैसे इसकी स्थिति खराब होती जा रही है। टोटल टूरिस्ट के ऊपर बेस्ड एक कंट्री अपने देश के अंदर अगर ऐसे ऐसे बिना सोचे समझे प्लान लगाएगा, ऐसे ऐसे पॉलिसीज लेकर आएगा, ऑब्वियसली वहां पर जो देश है वो सफर करेगा ही करेगा। और ये सारे रीजन हैं आपके सामने। अब चीन का कर्ज का जाल, आपने डेट ट्रैप सुना होगा चाइना का। भैया ये पैसे देता है किसी भी देश को और उसको अपने डेट ट्रैप की पॉलिसी में फंसा लेते हैं, क्योंकि वहां पर लोग देने, वहां की जो कंट्री है वो देने लायक नहीं होती, तो उससे वो अपने वहां पर एक कंडीशन लगाता है कि आप अपने देश की कुछ हिस्सा मुझे दे दीजिए। तो ये इन्होंने इनकी चाल चलती चलती है चीन की, तो इसलिए अब बहुत सारे जो देश हैं वो चीन से कम ही हेल्प लेना चाहते हैं। तो श्रीलंका ने क्या किया, 2005 में अपने जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए बीजिंग से काफी ज्यादा पैसा ले लिया। भैया बीजिंग यानी कि जो चीन है वो ऑब्वियसली किसी भी देश को पैसा देने के लिए तैयार बैठा है। वो तो कहो कि भैया ले लो बस हमसे आप जितना आपको लेना है, क्योंकि इनको अपनी डेट ट्रैप की पॉलिसी में फंसाना ही है। अब श्रीलंका ने लिया तो लिया पैसा, और उन्होंने ऐसा उस पैसे का यूज किया, एक तरीके से कहते हैं ना व्हाइट एलिफेंट, ये एक फ्रेज है, यानी कि इन्होंने ऐसी चीजें डेवलप कर डाली जिसका कोई मतलब ही नहीं बनता, जिसका कोई यूज ही नहीं बनता, ऐसे ऐसी इंफ्रास्ट्रक्चर पे इन्होंने पैसे लगा डाले। श्रीलंका ने वर्ष 2017 के अंदर चीनी की एक जो कंपनी है उसका पैसा ना चुकाने, मतलब चीनी कंपनी को क्या किया, अपना जो हम्बनटोटा बंदरगाह है निन्यानवे साल के लिए लीज पर दे दिया, क्योंकि ये चीनी को अपना कब मतलब पैसा चुका नहीं पाए 1.4 बिलियन अमेरिकी डॉलर, जिससे भैया चीन ने तो इनका कहा कि ले आओ ले आओ अपनी जमीन ले आओ, हम अपना आप, आपकी जमीन पे एक तरीके से आ, रेंट ले रहे हैं जितना आपने कर्जा दे रखा है, या फिर कहेंगे कि कब्जा कर रहे हैं, इन्होंने कब्जा कर लिया। चीन का श्रीलंका के ऊपर अगर मैं बात करूं टोटल कितना कर्जा है, 8 अरब अमेरिकी डॉलर है, जो कुल इस देश के ऊपर जितना कर्जा है उसका एक छठा हिस्सा है, यानी लगभग 48 बिलियन अमेरिकी डॉलर जो है वो कर्जा है श्रीलंका के ऊपर। 8 बिलियन अमेरिकी डॉलर तो अकेले चीन को देना है, इसके पास कितना है, 2 बिलियन अमेरिकी डॉलर है, वो भी 2022 के फरवरी के एंड में था दो, दो बिलियन अमेरिकी डॉलर। और आज की डेट में अगर हम बात करूं, देखिए यहां पर कैसे करंट पॉलिटिकल एक तरीके से खत्म ही हो गया है। जो प्रधानमंत्री विक्रमसिंघे है, जो राष्ट्रपति गोटाबाया राजपक्षे, इन्होंने कहा कि भैया हम इस्तीफा देंगे। अभी हाल ही में जैसे इन्होंने कहा था कि हम इस्तीफा दे रहे हैं, ऐसी बातें आ रही थी, और कहा था कि जितनी भी अपोजिशन है, जितने भी राष्ट्रीय जो मतलब कि जो वहां पर अपोजिशन पार्टीज हैं, वो एक कर हम एक बनकर अपने देश को चलाएंगे। अब वहां पर यह नहीं रह गया कि एक दूसरे पार्टी की बुराई करें, अब ये वक्त है कि अपने देश को इस क्राइसिस से बाहर कैसे निकाले, ये रीजन है, आ, मतलब कि ये मेन फोकस होना चाहिए। अब भारत को श्रीलंका को लेकर इतनी चिंता क्यों है? एक तो आप चीजें देखिए, हमारी जो इकोनॉमिक स्थिति है उसको लेकर, मतलब कि हम श्रीलंका को 2015 में जो हम यहाँ से भारत से सामान भेजते थे तो 2.6% हमारे इनका साथ व्यापार होता था, हम यहाँ से एक्सपोर्ट करते थे, 2.6% हिस्सा था हमारे पास श्रीलंका का। फिर 2022 में ये घटकर 1.3% रह गया। चलिए इतना ज़्यादा नहीं था, हमें कोई इतना फर्क भी नहीं पड़ा, हमारा एक्सपोर्ट जो है वो श्रीलंका को कम हो रहा था। लेकिन ये जो टाटा मोटर्स है, टीवीएस मोटर्स है, जो ऑटोमोबाइल्स कंपनीज हैं, यहाँ पर इन्होंने अपनी जो व्हीकल फिट है, मतलब कि जो एक वाहन किट होती है, वो एक्सपोर्ट करनी बंद कर दी, क्योंकि वहां पर आप देखेंगे कैसे अस्थिरता फैल गई थी, विदेशी मुद्रा भंडार खत्म हो गए हैं, fuel की कमी आ गई है। श्रीलंका में कैस, श्रीलंका में जो असेंबली इकाई है उसको भी इन कंपनीज ने रोक लगा दी कि भैया अभी असेंबली नहीं होगी, असेंबल हम नहीं करेंगे। और एक और रीजन सबसे बड़ा आता है शरणार्थी यानी रिफ्यूजी। देखिए जब भी श्रीलंका में कोई राजनीतिक, सामाजिक कोई भी संकट उत्पन्न होता है तो भारत में आप देखेंगे भारत और श्रीलंका के बीच में एक पाक स्टेट है, मन्नार की खाड़ी, उसके उस माध्यम से जो जो एक यहाँ पर जो श्रीलंका है वहां से जो तमिल जाति समुदाय है वो शरणार्थी के रूप में भारत की तरफ आ जाते हैं। हालांकि भारत के लिए इस तरीके के जो आप रिफ्यूजी देख रहे हैं उसको संभालना मुश्किल हो सकता है, तो इसको निपटने के लिए ऑब्वियसली एक मजबूत नीति की आवश्यकता है। और अभी हाल ही में तमिलनाडु इस तरीके के संकट को महसूस करना स्टार्ट कर चुका है, क्योंकि अवैध तरीके से श्रीलंका से 16 व्यक्तियों का आगमन की सूचना मिली है। अब भारत के लिए भी अवसर हो सकते हैं क्या इस स्थिति में? देखिए खोजने तो नहीं चाहिए पर फिर भी हैं भारत के लिए, जैसे चाय का बाजार। देखिए वैश्विक चाय बाजार में श्रीलंका द्वारा चाय की आपूर्ति अचानक रोक देने के कारण भारत उस आपूर्ति को कहीं ना कहीं कम मतलब कि पूरी कर सकता है। ईरान, तुर्की, इराक के साथ जो हमारे संबंध है इनको और ज्यादा मजबूत कर सकते हैं, क्योंकि इराक हो गया, तुर्की हो गया, इराक हो गया और रूस हो गया। श्रीलंका के बहुत बड़े तौर पर ये चाय खरीदते थे श्रीलंका से। अब वो भारत के चाय, भारत के जो चाय के जो बागान है उनकी तरफ वो मुंह कर रहे हैं, मतलब अपना फेस कर रहे हैं। तो यहाँ से वो क्या कर रहे हैं, आ, हमें देखने को मिला है कि कलकत्ता में आयोजित चाय बागानों की जो नीलामी है वहां पर पिछले साल की तुलना में अगर आज की बात बात करूं तो जो एक कीमत है, औसत जो कीमत है उसके अंदर 41% का इजाफा हमें देखने को मिला। ऑब्वियसली इससे हमें फर्क, हमें फायदा तो हो रहा है, भले ही हमारा जो एक्सपोर्ट है वो कम हुआ लेकिन इतना कम नहीं हुआ कि हमें कहीं और से भी फायदा हो रहा है। दूसरा जो कपड़ा यानी जो क्लोथिंग मार्केट है, श्रीलंका में काफी ज्यादा जो जो ऑर्डर मिल रहे थे अब वो बंद हो गए। यूनाइटेड किंगडम, यूरोपीय संघ, लैटिन अमेरिका जो देश हैं, जो काफी सारे ऑर्डर जो है वो श्रीलंका को देते थे वो भारत को मिल रहे हैं। तमिलनाडु की एक कंपनी है, मतलब कि जो एक उद्योग कंपनी है उसका केंद्र है त्रिपुर में, वहां पर जो कंपनियां हैं उनको ऑर्डर मिलने स्टार्ट हो गए हैं। अब श्रीलंका का संकट भारत के भारत इसमें क्या मदद कर सकते हैं? देखिए, अभी आपने देखा श्रीलंका जो है वो कैसे चीन की तरफ झुका हो रहा था, अपना हम्बन टोटा भैया वो गंवा बैठा। तो अब इस वक्त भारत जो है अपनी राजनीतिक या कहें कि अपनी डिप्लोमेटिक पावर का यूज कर सकता है और उससे क्या करेगा कि वो भारत और चीन, भारत और श्रीलंका जो एक दूसरे के नजदीक आ जाएंगे। और जैसे चीन जो है भारत को घेरने की कोशिश कर रहा है एक स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स के द्वारा, तो कहीं ना कहीं हम इसको रोक पाएंगे अगर हमारे रिलेशन बहुत ज्यादा अच्छे हो जाते हैं श्रीलंका के पास, तो हम एक इस स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स को भी फैल कर सकते हैं। अब श्रीलंका के, अब यहां पर अब एक चीज ध्यान रखनी होगी कि भारत अगर मदद कर भी रहा है तो इस तरीके से करनी चाहिए कि उसकी मदद जाया मतलब बेकार ना चली जाए कि भाई आपने मदद की और उसका कोई किसी ने मतलब पहचाना नहीं कि भी भारत ने कोई मदद की, भाई आपकी मायने रखनी चाहिए वो मदद। अब आगे की राह क्या हो सकती है, <coughs> सॉरी, देखिए अभी हाल ही में जैसे लोकतंत्र को मजबूत करने की बहुत ज्यादा जरूरत है। बहुत बेहतर संकट प्रबंधन के लिए श्रीलंका में मजबूत राजनीतिक सहमति की आवश्यकता होगी, यानी एक तरीके से सब जो अपोजिशन है उनको एक साथ आना होगा। अब ये वो वक्त नहीं है कि एक दूसरी पार्टी का बुराई करें, अब सबको एक साथ मिलकर जो आज का जो संकट है, आर्थिक संकट है, उससे अपने देश को बाहर लेके जाना होगा। जो गरीब है, जो कमजोर जो लोग हैं, उनको अपने पैरों पे वापस खड़ा करना होगा और इनके लिए काफी ज्यादा रिफॉर्म चलाने की जरूरत है। अपने देश को जो पर्यटन क्षेत्र है उसको पुनर्जीवित करना होगा। ये सारी चीजें उठानी होगी। जो <coughs> सॉरी जो कृषि क्षेत्र है या फिर कहूं जो नॉन एग्रीकल्चर सेक्टर है, वहां पर नौकरियों को जनरेट करना होगा। जो कृषि क्षेत्र है, एग्रीकल्चर सेक्टर है, उनके अंदर भी नौकरी के अवसर में वृद्धि करनी होगी। तो काफी सारे काम करने की जरूरत है। और एक भारत का जो समर्थन है, देखिए भारत जो है हमेशा नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी इसको पालन करता ही आया है, यानी अपने नेबर्स को कैसे वो आगे लेकर आए, अपने साथ मिला कर चले, ये भारत की हमेशा से ही नीति रही है। तो श्रीलंका के साथ जो मौजूद संकट के बाहर निकालने के लिए उसके साथ काफी ज्यादा वो अतिरिक्त सहायता भी कर सकता है, जिससे वो अपने रिलेशन वहां पर सुधार भी सकता है या फिर कहीं की रिलेशन अच्छे भी हो सकते हैं। साथ ही साथ अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी जो आईएमएफ है, उन्होंने कहा है कि बेल आउट, श्रीलंका ने बेल आउट के लिए आईएमएफ से संपर्क भी किया है, जिससे क्या होगा कि श्रीलंका को थोड़ा बहुत टाइम मिल जाएगा अपनी स्थिति सुधारने के लिए। तो उम्मीद करता हूं कि ये जो कंप्लीट जो चैप्टर है, श्रीलंका की जो स्थिति है वो खराब कैसे हुई, आपने देखा होगा कि स्टार्टिंग से कैसे इनकी नीतियां पॉलिसीज खराब रही हैं, जैसे इनकी स्थिति आज की डेट में आप देखेंगे बहुत ज़्यादा खराब है। और रही सही कसर, मैंने तो एक बात बताना ही भूल गया, जैसे कि जो रूस और यूक्रेन के बीच में जो युद्ध चल रहा है, जहां से टूरिज्म आता था, तो इनके वहां पर भी कहेंगे कि वो टूरिज्म बिल्कुल खत्म हो गया श्रीलंका का। तो बहुत सारे फैक्टर हैं जिन्होंने श्रीलंका की जो हालत है आज की डेट में जो खराब हुई है, उन्होंने रोल प्ले किए हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये कंप्लीट जो वीडियो वो बहुत बहुत अच्छे से आप लोगों को समझ में आई होगी। समझ में आई है तो बेशक इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।
और कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं कि आपको क्या पसंद आया, क्या नहीं पसंद आया, आपको किस चीज़ के अंदर डाउट है। डेफिनेटली अगली वीडियो के अंदर मैं आपको उन डाउट्स के जवाब मैं दूंगा। और वीडियो कुछ ज़्यादा ही पसंद आई है तो इसको शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, अपने रिलेटिव के साथ। साथ ही साथ पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.